आज हम लोग कक्षा नौ में एक कविता है उन्हें प्रणाम, और इसके रचनाकार हैं श्री सोहनलाल द्विवेदी जी। आज इसके हम लोग छठे भाग की व्याख्या करेंगे। हम लोग इसके पहले छोटे-छोटे पांच भागों की व्याख्या कर चुके हैं। तो सबसे पहले हम लोग थोड़ा सा यहाँ पर प्रसंग की चर्चा कर लें। आपको प्रसंग भी लिखना पड़ेगा। तो आप संदर्भ तो पूरी कविता के लिए एक ही होता है, क्योंकि संदर्भ में आप किताब का नाम, पाठ का नाम और उसके यदि गद्य है तो लेखक, यदि पद्य है तो उसके रचयिता का नाम लिखते हैं, बस इतना ही। लेकिन जो प्रसंग होता है वो पद्यांशों के लिए अलग-अलग हो जाता है, क्योंकि पद्यांश में हम वो चीज़ लिखते हैं जिसकी व्याख्या की जाती है, उसी का थोड़ा सा भाग लिखते हैं। तो इसलिए यहाँ पर हम लोग थोड़ा सा प्रसंग की बात कर लें। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में श्री सोहनलाल द्विवेदी जी ने उन देशभक्तों को प्रणाम अर्पित किया है या उन देशभक्तों को प्रणाम निवेदित किया है। एक ही बात है, दोनों में से कोई एक लिख लेना है, ठीक है। निवेदित किया है जिन्होंने कठिनाई को सहन करते हुए भी देश को आज़ाद करने के अपने संकल्प को नहीं छोड़ा। बहुत ही सरल है। आप प्रसंग हेडिंग डालेंगे, डैश डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में श्री सोहनलाल द्विवेदी जी ने उन देशभक्तों को प्रणाम अर्पित किया है जिन्होंने कठिन कठिनाई को सहते हुए भी या कठिन परिस्थितियों को सहते हुए भी देश को आज़ाद करने की जिद को नहीं छोड़ा, संकल्प को नहीं छोड़ा। ठीक है। उसके बाद व्याख्या की बात आती है। तो व्याख्या में हम लोग सबसे पहले एक एक जो शब्द हैं उनकी मीनिंग, उनके अर्थ को जानते हैं, फिर व्याख्या करते हैं। तो चलिए पहले हम लोग एक एक शब्द देखिए। यदि आपने शब्दों की मीनिंग जान ली तो थोड़ा बहुत जो जोड़ना होता है और आगे पीछे करना होता है, बस यही समझना है। तो किसी भी कविता की व्याख्या के लिए सबसे जो ज़रूरी चीज़ होती है उसमें जो शब्द आए हैं उनकी मीनिंग आपको पता होनी चाहिए, तभी आपकी भाषा मजबूत होगी। तो चलिए देखते हैं। ये वीडियो थोड़ा लंबी होगी क्योंकि ये पद्यांश थोड़ा सा बड़ा है, तो पढ़ना है हम लोगों को, घबराना नहीं है, आराम से थोड़ा थोड़ा देख करके सीख सीख करके और सीखना है। चलिए, उस स्व, उस वही रहेगा। स्वदेश, स्व माने अपना देश माने देश, स्वदेश माने अपना देश के वही रहेगा। स्वाभिमान, स्वाभिमान का मतलब होता है अभिमान, स्वाभिमान गौरव को, कोटि मतलब होता है करोड़ों, और प्रणाम का मतलब आप समझ रहे हैं, प्रणाम नमस्कार। जंजीरों अर्थात हथकड़ियों में कसे हुए वही रखिए, या जकड़े हुए, कसे हुए, जकड़े हुए, पकड़े हुए, कोई एक शब्द ले लेंगे, पकड़े हुए। सिकचों, देखिए सिकचों जो जेल का दरवाजा जो राड से बना होता है हम उसको सिकचों कहते हैं। तो सिकचों के पार अर्थात जेल में बंद, सिकचों के पार अर्थात जेल में बंद। जन्मभूमि, जन्म देने वाली भूमि, जननी माने माता, तो जन्मभूमि जननी अर्थात भारत माता की करते वही रहेगा, जय जयकार भी वही रहेगा, करते जय जयकार। सही सहन किया, सही माने सहन किया। कठिन हथकड़ियों, कठोर हथकड़ियों को सहन किया, और क्या सहन किया? बेतों की मार को सहन किया। तो देखिए सही सहन किया, कठिन हथकड़ियों, कठोर हथकड़ियों की वही रहेगा। बेतों की मार, डंडों की मार, जो पुलिस के पास डंडा होता है, तो बेतों की मार, डंडों की मार क्या किया? सहन किया। आज़ादी वही रहेगा, की वही रहेगा, कभी वही रहेगा, न माने नहीं, छोड़ी वही रहेगा। टेक माने होता है संकल्प, टेक माने संकल्प, और पुकार माने पुकार नारा। टेक माने संकल्प और पुकार माने नारा। स्वार्थ, लोभ, स्वार्थ, स्वार्थ आप समझ रहे हैं, लोभ, लालच। यश माने प्रसिद्धि, कभी वही रहेगा। सका है जिन्हें न जीत, इन सब का अर्थ वही रहेगा, कुछ भी नहीं बदलेगा, व्याख्या के समय भी नहीं बदलेगा। चलिए आगे देख लेते हैं। जो अपनी धुन के मतवाले, अपनी धुन के मतवाले मतलब अपनी धुन के पक्के, मन के मीत अर्थात जो उनके मन में आता है वह कर डालते हैं, मन के मीत, अब जो उनके मन में आता है उन्हें कर डालते हैं। ढाने को मतलब होता है गिराने, गिराना, ढाने मतलब गिराना, कहते हैं ना आज, आज मैं घर को ढहा दूंगा, तो वही ढाने अर्थात गिराने को वही रहेगा। साम्राज्यवाद का मतलब होता है दूसरे देशों पर अधिकार करना, साम्राज्यवाद होता है। साम्राज्यवाद यानी दूसरे देशों के ऊपर अधिकार करना, की वही रहेगा।
दृढ़ माने मजबूत और दीवार वही रहेगा, दीवार ही रहेगा। दृढ़ माने मजबूत याद रखिए। बार बार वही रहेगा। बलिदान वही हम लोग बलिदान को इसी शब्द के रूप में ले लेंगे। बलिदान चढ़े प्राणों को, इनका अर्थ वही रहेगा। वार मतलब न्यौछावर कर देना, वार वार मतलब न्यौछावर कर देना। बंद सीकचों यानी जेल में बंद, बंद सीकचों में यानी जेल में बंद। जो है वही रहेगा, अपने वही रहेगा। सरनाम माने होता है प्रसिद्धि, नाम, फेम जिसको अंग्रेजी में बोलते हैं, प्रसिद्धि, प्रसिद्ध होना, सरनाम प्रसिद्ध होना। धीर धैर्यशाली, वीर वही रहेगा। उन सच्चे पुरुषों को, सत्पुरुषों को, सच्चे पुरुषों को या महान पुरुषों को, सत्पुरुषों, महान पुरुषों या सच्चे पुरुषों को कोटि मतलब करोड़ों प्रणाम। उन्हीं वही रहेगा। कर्मठ मतलब कर्मशील, जो अपना कार्य हमेशा ईमानदारी से करते हैं वो उन्हें हम कर्मठ कहते हैं। ध्रुव, यहाँ ध्रुव लिखा है, ध्रुव माने अटल, ध्रुव होगा, ध्रुव माने अटल। धैर्यशाली, धीरो मतलब धैर्यशाली, धीरो माने धैर्यशाली को है। प्रतियाम का मतलब होता है बार बार या हर पल, प्रतियाम बार बार या हर पल। कोटि माने करोड़ों प्रणाम वही रहेगा। तो एक एक शब्द के अर्थ हो गए हैं। चलिए हम लोग व्याख्या समझने की कोशिश करते हैं। आप ध्यान दीजिए, भले थोड़ा बड़ी सी बड़ा पद्य, बड़ी बड़ी बड़ा पद्यांश है, लेकिन समझ में आ जाएगा। ठीक है, चलिए अब व्याख्या देखते हैं। आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में श्री सोहनलाल द्विवेदी जी कहते हैं, उस अपने देश के स्वाभिमान को मेरा करोड़ों प्रणाम है। उस स्वदेश यानी अपने देश के स्वाभिमान को, वही से स्वाभिमान ही कर लीजिए, स्वाभिमान को मेरा अपने से जोड़िए, मेरा करोड़ों प्रणाम है। उसके बाद वे देशभक्त, इतना अपने से जोड़िए, वे देशभक्त, वे भारत के सच्चे सपूत, कुछ भी एक अच्छा शब्द ले सकते हैं। ऐसा नहीं कि आप केवल देशभक्त कहीं लिखा है तो वही आप बोलिए, सच्चे देशभक्त, सच्चे वीर सपूत, कोई एक शब्द ले लीजिए, तो हम सच्चे देशभक्ति ले लेते हैं। वे सच्चे देशभक्त जो, वे सच्चे देशभक्त जो जो जंजीरों में बंधे हुए जेलों में बंद थे, वे वीर सपूत अपने से जोड़िए, या वे सच्चे देशभक्त जो, इतना अपने जोड़िए, जो जंजीरों में बंधे हुए जेलों में बंद थे, लेकिन लेकिन अपने जोड़ेंगे, लेकिन अपनी जन्मभूमि जननी भारत माता की जय जयकार करते रहे, जय जयकार करते रहे। सही सहन किया, क्या सहन किया? कठोर हथकड़ियों और डंडों की मार को सहन किया, लेकिन लेकिन अपने जोड़िए, लेकिन अपनी लेकिन अपनी आज़ादी के, लेकिन अपनी आज़ादी के संकल्प और नारे को, संकल्प और अपने जोड़ेंगे नारे को कभी भी नहीं छोड़ा। जो कठिन, जो कठोर हथकड़ियों में जकड़े रहे, बेंतों की मार को सहन किया, लेकिन अपनी आज़ादी, लेकिन अपनी आज़ादी के संकल्प और नारे को कभी भी नहीं छोड़ा। जिन्हें, इसको पहले कर लिए, जिन्हें स्वार्थ, लोभ और प्रसिद्धि का लालच कभी भी जीत नहीं सका। जिन्हें, ये अपने से इसको आगे करेंगे, जिन्हें स्वार्थ, लोभ, नाम, प्रसिद्धि माने नाम का लालच, लालच अपने जोड़ दीजिए, लालच कभी भी जीत नहीं सका। जो अपनी धुन के पक्के थे, धुन के मत वाले, जो अपनी धुन के पक्के थे और जो उनके मन में आए उसे कर डालते थे। मन के मीत जो उनके मन में आए वो कर डालते थे। जो अपने से जोड़ेंगे, जो अपने जोड़ेंगे, जो साम्राज्यवाद की मजबूत दीवार, अर्थात यहाँ पे साम्राज्यवाद की मजदूर दीवार, मजबूत दीवार का मतलब है कि भारत में उस समय अंग्रेजों का राज्य था, तो जो अंग्रेजों का राज्य था आपको लिखना पड़ेगा। कैसे लिखना पड़ेगा देखिए, जो अपने से जोड़ेंगे और लिखेंगे जो साम्राज्यवाद की मजबूत दीवार, अर्थात लिखेंगे अर्थात अंग्रेजों के साम्राज्यवाद को खत्म करने को, अंग्रेजों के साम्राज्य को ढहाने, अर्थात अंग्रेजों के साम्राज्य को खत्म करने को बार बार अपने प्राणों को न्यौछावर करके बलिदान हो गए, बलिदान चढ़े यानी बलिदान हो गए। इस लाइन को फिर से देखिए, जो अपनी धुन के पक्के थे और जो उनके मन में आता था उसे कर डालते थे। सा अंग्रे साम्राज्यवाद की मजबूत मजबूत दीवार को गिराने के लिए, अर्थात अंग्रेज़ों के साम्राज्य को उखाड़ फेंकने के लिए बार बार अपने प्राणों को न्योछावर करके बलिदान हो गए। फिर फिर आगे लिखेंगे, जो जेलों में बंद होकर भी, सीकचों में अर्थात जेलों में बंद होकर भी अपनी प्रसिद्धि को प्राप्त हो गए। देखिए यहाँ पे कवि ने कितने सुंदर शब्दों का प्रयोग किया है, जरा सा देखिए। जब आप कहीं जेल जाएंगे या कोई अपराधी जेल में जाता है तो बदनाम होता है, लेकिन यहाँ पे कवि कह रहा है कि वो जेल में बंद होकर भी प्रसिद्ध हो गए, सरनाम हो गए, प्रसिद्ध हो गए। ठीक है, तो इस लाइन का यही अर्थ है कि जो अपने प्राणों को, जो अपने प्राणों को बा बार बार न्योछावर करके बलिदान हो गए और जेलों में बंद होकर के भी प्रसिद्ध हो गए, उन धैर्यशाली वीर, उन, ये उन पहले कर लीजिए, उन धैर्यशाली वीर सतपुरुषों को मेरा कोटि प्रणाम है। उन्हीं उन्हीं कर्मठ अटल धैर्यशाली वीरों को, वीरों को अपने जोड़िए। अब यहाँ पर थोड़ा सा अपने से जोड़ लीजिए, उन्हीं कह रहा है ना, उन्हीं कर्मठ अटल धैर्यशाली वीरों को मेरा कोटि प्रणाम है, जिन्होंने अपने देश को आज़ाद करने के लिए अपना, अपने प्राणों की बलि चढ़ा दी। कोटि प्रणाम है। आ, अभी थोड़ा सा कम क्लियर हुआ है, एक बार मैं जल्दी जल्दी बता देता हूँ, फिर आ, सब सब क्लियर हो जाएगा। ठीक है, चलिए देखिए, आप व्याख्या हेडिंग डालेंगे और लिखेंगे, प्रस्तुत पद्यांश में कवि श्री सोहनलाल द्विवेदी जी कहते हैं, उस अपने देश के स्वाभिमान को मेरा करोड़ों प्रणाम है। भारत के सच्चे देशभक्त जो हथकड़ियों में जकड़े हुए, जेलों में बंद थे, फिर भी, फिर भी अपने जोड़ेंगे, फिर भी जन्मभूमि जननी अर्थात भारत माता की जय जयकार करते रहे।
कठिन हथकड़ियों में जिन्हें जकड़ा गया और जिन, जिन्होंने बेतों की, डंडों की कठिन मार को सहन किया, लेकिन फिर भी, अपना जोड़ेंगे, लेकिन फिर भी आज़ादी के संकल्प और नारे को कभी भी नहीं छोड़ा, जिन्हें यहाँ पे है देखिए, जिन्हें आप पहले कर लीजिए, जिन्हें स्वार्थ, लोभ, यश के ला, यश का लालच, यश माने प्रसिद्धि का, यश का लालच कभी भी जीत नहीं सका है, जीत नहीं सका है। जो अपनी धुन के पक्के हैं, जिनके मन में जो आ जाता है उसे कर डालते हैं, जो अपने जुड़ेंगे, जो साम्राज्यवाद की मजबूत दीवार को गिराने के लिए, अर्थात अंग्रेजों के साम्राज्य को ख़त्म करने के लिए बार बार अपने प्राणों को न्योछावर करके बलिदान हो गए, बलिदान चाहे मतलब बलिदान हो गए, जो जो जेलों में बंद होकर भी अपनी प्रसिद्धि को प्राप्त हुए, उन धैर्यशाली वीर सत्पुरुषों को मेरा कोटि प्रणाम है। उन्हीं कर्मशील अटल धैर्यशाली वीरों को मेरा, मेरा अपने जोड़िए, मेरा प्रतियाम मानी बार बार करोड़ों प्रणाम है, करोड़ों प्रणाम है। ठीक है, मुझे उम्मीद है कि समझ में आ गया होगा। यदि आप कम से कम दो बार देखेंगे तो निश्चित रूप से बात समझ में आ जाएगी। एक चीज़ और मैं आपसे कहना चाहूँगा कि आप इसको सुनने के बाद गाइड का प्रयोग नहीं करेंगे। आप इसको देखिए, एक बार देखिए, दो बार देखिए, लेकिन प्रयास अपने से कीजिए, क्योंकि हमारा उद्देश्य आपको सिखाना है और यदि आप सुन करके समझ करके लिख लेते हैं तो आपको कभी भी नहीं भूलेगा। आज बस इतना ही।